Hello dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको मोबाइल Keyboard की एक ऐसी ढांसू ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसे देखकर आप सभी चौंक जाएंगे और आप कमेंट करके मुझसे कहेंगे, भाई पहले क्यों नहीं बताया इस Keyboard ट्रिक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है मेरे पुराने Keyboard, वही पुराने घिसे पीटे से Keyboard जिन्हें देखकर, जिन्हें यूज़ करके मैं बोर हो चुका हूँ। और दोस्तों ये है मेरे new Keyboard, बहुत ही ढासू कमाल के, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आप कई सारे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इन दोनों ही Keyboard को यूज़ करने के लिए आपको अलग-अलग एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना है। आप एक ही एप्लीकेशन के अंदर इस तरह के सभी कस्टमाइजेशन अपने Keyboard में ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर Keyboard के अंदर पानी डांस कर रहा है। इस पानी के कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप अलग-अलग थीम लगा के अपने मोबाइल में Keyboard को काफ़ी अच्छी तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं। और जब भी आप कहीं चैटिंग करेंगे और कोई बंदा आपके फ़ोन में Keyboard को देखेगा तो दोस्तों वो एकदम से चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा, भाई तूने ये कैसे किया है, मुझे भी बता दे। तो अगर आप सीखना चाहते हैं Keyboard की ढांसू ट्रिक के बारे में तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि जब भी मैं इसी तरह की वीडियोस अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और यहां पर एक कमेंट कर देना है, नाइस वीडियो। इतना काम करके दोस्तों आप ज़रूर से मुझे सपोर्ट कीजिए। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जो वीडियो आप देख रहे हैं अगर आप उसके टाइटल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐप लिंक मिल जाएगा। ठीक है, एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो आपको इस Keyboard को अपने मोबाइल के डिफ़ॉल्ट Keyboard पर सेट करना होगा। ये रहा रॉकी Keyboard, इसे यहाँ से मैं ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर जो Keyboard हमने डाउनलोड किया उसे सेलेक्ट कर लेना है और सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर हमारी सभी सेटिंग्स हो चुकी है। आप देख सकते हैं यह है नॉर्मल सा Keyboard, इसके अंदर आपको कुछ इफेक्ट भी दिखाई दे रहा होगा। अब इसके अंदर आप काफ़ी सारे कस्टमाइज कर सकते हैं। ठीक है, हम पहले बैक आते हैं और पहले मैं WhatsApp को ओपन करता हूँ। आप देखेंगे इस तरह से Keyboard दिखाई दे रहा है। अब इसे चेंज करने के लिए आपको जाना होगा एप्लीकेशन में और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे के साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर क्लिक करता हूँ। अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये वाटर वाला इफेक्ट आ चुका है, यानी कि Keyboard के अंदर पानी दिखाई देगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप कलर को चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कलर चेंज हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब जो भी कलर आपको पसंद है उसे सेट करने के बाद यहाँ पर आप इसे अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद दोस्तों ये आपके Keyboard में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ WhatsApp को ओपन करके। ये रहा मेरा WhatsApp और मैंने ओपन किया। आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का, काफ़ी कूल यहाँ पर इफेक्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पर जो ये फाउंट है इसकी स्टाइल को भी आप चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा एप्लीकेशन के अंदर और यहाँ पर दोस्तों आपको इसे Keyboard पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर जो है ये पे चेंज हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप नंबर वगैरह को भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों अगर आप अलग-अलग थीम सेट करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद सेट कर सकते हैं। आपको इन्हें डाउनलोड नहीं करना है। फॉर एग्जांपल आपको ये थीम पसंद है, आप इस पर क्लिक कीजिए, ये थोड़ा सा लोड होगा और फिर ये आपके Keyboard में अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ऐड शो होगी, ऐड को डिसेबल कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बता रहा है किस तरह से दिखाई देगा। तो मैं ओपन करता हूँ WhatsApp को, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका साउंड भी काफ़ी कूल सुनाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप अलग-अलग थीम भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं और अपने मोबाइल के Keyboard को एक नया लुक दे सकते हैं। और जो भी बंदा आपके फ़ोन में Keyboard को देखेगा वो एकदम से चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा, भाई इतने अच्छे अच्छे Keyboard तूने कहाँ से डाउनलोड किए हैं। सबसे अच्छी बात दोस्तों ये है कि इसके अंदर आपको अलग से कुछ डाउनलोड नहीं करना है, एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज़ के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली video में। Thank you.